नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस लेक्चर में हम चर्चा करेंगे Central Universities के बारे में। 22 जुलाई को केंद्रीय कैबिनेट ने Ladakh में एक Central university स्थापित करने का निर्णय लिया है। इसके लिए 7,500 करोड़ रुपए की लागत आएगी और एक और इंपॉर्टेंट निर्णय साथ ही लिया गया कि यूनियन टेरिटरी ऑफ Ladakh के लिए एक integrated multipurpose infrastructure development corporation की स्थापना करी जाएगी। दोनों डेवलपमेंट्स के क्या मायने हैं और खास करके Central university का मतलब क्या होता है, how is it different from a state university, राज्यों की यूनिवर्सिटी, आईआईटी, एम्स, इन सब में और Central Universities में क्या फर्क होता है, इन्हीं पॉइंट्स को अभी मैं आपको समझाने वाला हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर फॉलो कर सकते हैं। अन्य सभी जगह मेरा हैंडल महिपाल राठौड़ है। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक पहले कॉमेंट में भी आपको मिलेगा, तो उसे ज्वाइन करिए। Unacademy के सब्सक्रिप्शन में अब एक बहुत ही अच्छा एडिशन हो चुका है ऑप्शनल टेस्ट सीरीज का। तो जहां आपको पहले से live classes, mains test series, prelims test series, printed किताबें, ये सब तो मिल ही रहा था, वहां पर अब ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी आपको साथ में मिल जाएगी। यूपीएससी की समग्र तैयारी के लिए आपको ये सारी चीजें आवश्यक हैं, टेस्ट सीरीज, क्लासेस, बुक्स। और अगर आप कहीं ऑफलाइन या ऑनलाइन इंस्टीट्यूट्स में अन्य जगह पर जाएंगे तो ये आपको बहुत कॉस्टली पड़ेगा अगर आप ये सब फैसिलिटीज अवेल करते हैं। Unacademy पर यह आपको एक साथ एक सब्सक्रिप्शन में for a fraction of cost मिल जाएगा। और याद रखिए 1 अगस्त से प्राइसेस यहाँ थोड़ी सी बढ़ जाएंगी, तो जुलाई के महीने में आपके पास गोल्डन मौका है, इस ऑफर को अवेल कीजिए। अभी आपको 45% डिस्काउंट मिल जाएगा 1 ईयर सब्सक्रिप्शन पर 49,680 रुपीज में। ये सारी चीजें जो मैंने यहाँ पर बताई है ये सब कुछ अवेलेबल होगा। 22 जुलाई को केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर जी ने यह घोषणा करी कि Ladakh में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय बनाया जाएगा। आप लोगों के लिए मेरा एक सवाल है, अनुराग सिंह ठाकुर किस मंत्रालय के मंत्री हैं? अभी रिसेंट जो कैबिनेट रीशफल हुआ है उसमें उन्हें एक नया मंत्रालय दिया गया है। You have to tell me the name of that ministry, comments में जरूर बताइएगा। और साथ में ये दूसरी घोषणा भी करी गई regarding the integrated multipurpose infrastructure development corporation. अब भारत में ज्यादातर विश्वविद्यालयों को रेगुलेट करने के लिए या उनको ऑफिशियल रिकग्निशन देने के लिए केंद्र सरकार ने एक संस्था बनाई हुई है जिसका नाम है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन। ये कमीशन क्या एक संवैधानिक बॉडी है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है? नहीं। इसको 1956 में पार्लियामेंट में एक कानून पास करके बनाया गया था, तो ये एक वैधानिक यानी कि स्टैट्यूटरी बॉडी है। University grants commission act of 1956 से इसका पावर डिराइव होता है और ये देश के सारे Universities को रेगुलेट करती है। इसके अलावा 15 प्रोफेशनल काउंसिल्स हैं जो कि प्रोफेशनल कोर्सेज के कॉलेजेस को रेगुलेट करती हैं, जैसे कि मेडिकल कॉलेजेस, मैनेजमेंट कॉलेजेस और वेटनरी, डेंटल कॉलेजेस, इन सब के लिए प्रोफेशनल काउंसिल्स बनी हुई हैं। टेक्निकल कॉलेजेस भी इसमें शामिल हैं। लेकिन इन सब के अलावा कुछ ऐसी Universities हैं जिनको हम कहते हैं Central Universities, केंद्रीय विश्वविद्यालय, और इनके लिए एक अलग कानून बना हुआ है Central Universities act of 2009। तो 2009 के पहले भी बहुत सारी केंद्रीय विश्वविद्यालय हुआ करते थे, उनके लिए अलग अलग कानून पास होता था। जो नई यूनिवर्सिटी बनी Central university, उसके लिए नया कानून पास किया गया पार्लियामेंट के द्वारा। उन सबको रेगुलेट करने के लिए 2009 में केंद्र सरकार ने एक अलग कानून ही पास कर दिया और अब इसके माध्यम से उनको रेगुलेट या गवर्न किया जाता है। यूजीसी के अधीन आने वाले विश्वविद्यालयों को हम ब्रॉडली तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। तो पहली टाइप की यूनिवर्सिटी होती है स्टेट यूनिवर्सिटी। तो ये राज्य सरकारों के द्वारा स्थापित करी जाती हैं। इसके लिए विधानसभा में कानून भी पास किया जाता है अलग से। इनका पैसा, इनकी फंडिंग सब कुछ केंद्र, राज्य सरकार के द्वारा आती है। केंद्र सरकार इसमें कुछ भी मदद नहीं करती। और यहाँ पर इनका एडमिशन प्रोसेस ये अपने आप देखते हैं। इनके पास ये स्वायत्तता है कि अपने एडमिशन्स, अपने syllabus को अपने हिसाब से तय कर सके। हाँ, यूजीसी ओवरऑल मानक तय करता है, बट डे टू डे जो उनका रनिंग होता है उसमें इंटरफेरेंस यूजीसी का नहीं होगा। सेकंड होती है डीम्ड यूनिवर्सिटी। अब ये वो प्राइवेट Universities हैं जो बहुत समय से काम कर रही हैं और इतने बड़े स्तर पर ये ऑपरेट कर रही हैं कि they have been deemed to be a university, यानी कि यूजीसी इनको मानता है कि बस ये यूनिवर्सिटी बनने ही वाली है, लेकिन अभी पूरी तरह से बनी नहीं है। अब हालांकि ये जो स्टेटस है ये थोड़ा सा मतलब नाम में आपको लग रहा होगा कि पूरा यूनिवर्सिटी का दर्जा नहीं है, लेकिन एक्चुअली में यूनिवर्सिटी वाले सारे जो पावर्स होते हैं वो इनको भी दे दिए जाते हैं। तो इनके पास भी अपना syllabus, अपना एडमिशन, ये सब कुछ तय करने का अधिकार होता है और ये डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के द्वारा रिकग्नाइज किए जाते हैं। तो एमएचआरडी जो मिनिस्ट्री है, अब तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन उसका नाम हो गया है, तो उसमें department of higher education deemed university का दर्जा देता है और ये यूजीसी के कानून में सेक्शन थ्री में इसके बारे में मेंशन्ड है। तो डीम्ड यूनिवर्सिटी आप मान सकते हैं कि एक तरह से वो Universities हैं जो बस फुल फ्लेजेड यूनिवर्सिटी बनने वाली हैं और उनके पास लगभग वो सारे अधिकार होते हैं जो एक फुल फ्लेजेड स्टेट यूनिवर्सिटी के पास भी होते हैं। तीसरी होती है प्राइवेट Universities. ये नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि प्राइवेटली ओन्ड है, इनके पास भी डिग्री देने का अधिकार है, लेकिन ये अपने ऑफ कैंपस एफिलिएशंस नहीं कर सकते। यानी कि मान लो कि मैं एक बहुत बड़ा कॉलेज चला रहा हूँ, एक कैंपस में पांच कॉलेज चल रहे हैं, तो उसको यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया जा सकता है। लेकिन अब यहाँ से 200-300 किलोमीटर दूर कोई प्राइवेट कॉलेज है, वो मेरी यूनिवर्सिटी से एफिलिएशन नहीं ले सकता। उसको एफिलिएशन या तो स्टेट यूनिवर्सिटी से लेना होगा या फिर डीम्ड यूनिवर्सिटी से लेना होगा। प्राइवेट यूनिवर्सिटी दूसरे अलग कॉलेजेस को एफिलिएशन नहीं दे सकती, उनको डिग्री बांटने का अधिकार प्राइवेट Universities को नहीं होता है। लेकिन इस क्लासिफिकेशन के अलावा भारत में कुछ और स्वायत्त संस्थाएं हैं जिनको हम ऑफिशियली विश्वविद्यालय नहीं कहते, इन्हें यूनिवर्सिटी नहीं कहा जाता बल्कि ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन या ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट कहा जाता है। इनको भी अधिकार है कि ये अपने स्तर पर डिग्रीज को दे सकते हैं और इनको भी डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन के अधीन रखा गया है। तो इसमें सबसे फेमस इंस्टीट्यूट्स जो हैं आईआईटी, एनआईटी, आईआईएससी, एम्स, एनएलयू, ये सब इसके अंदर आते हैं। तो ये सभी ऑटोनॉमस संस्थान है। एनएलयू अपनी खुद की डिग्री देता है अपने छात्रों को और वो किसी और यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड नहीं है। लेकिन हम नेशनल लॉ स्कूल को एक यूनिवर्सिटी नहीं कहते हैं, it is just called as NLU. और एम्स भी वैसे देखा जाए तो केवल एक कॉलेज है, लेकिन एम्स ओवरऑल एक यूनिवर्सिटी के रूप में फंक्शन करता है, अपने छात्रों को डिग्रीज देता है। और इसके ऊपर एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल किसका होगा? डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन का। लेकिन इन सबसे अलग होती हैं Central Universities, केंद्रीय विश्वविद्यालय। इनको स्थापित करने के लिए भारत की संसद में एक स्पेशल कानून पास करना पड़ता है। एज ऑफ राइट नाउ देश में 54 Central Universities मौजूद हैं। इनको डेवलप करने का पैसा, मेंटेन करने का पैसा यूजीसी के द्वारा दिया जाता है। तो यूजीसी दो तरह का पैसा देता है, एक होता है डेवलपमेंट यानी कि प्लान फंड, तो बेसिकली नया बिल्डिंग बनाना, नए हॉस्टल्स बनाना, इसके लिए एक यूनिवर्सिटी को शुरुआत में पैसा दिया जाता है, that is under development fund. और दूसरा होता है मेंटेनेंस असिस्टेंस, यानी कि सब कुछ बनने के बाद पुरानी यूनिवर्सिटी हो चुकी है, उसके बाद उसको मेंटेन करने के लिए जो पैसा दिया जाता है वो मेंटेनेंस प्लान के तहत दिया जाता है। तो इस समय 40 ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनको डेवलपमेंट फंड दिया जा रहा है और 24 पुरानी Central Universities हैं जिनको मेंटेनेंस ग्रांट दिया जा रहा है, यानी कि इनमें अब कोई नई बिल्डिंग्स बनाने की आवश्यकता नहीं है, इनको सिर्फ मेंटेनेंस ग्रांट देना है। कुछ केसेस में ऐसा भी है कि पुराने विश्वविद्यालय दूसरे विश्वविद्यालयों को Central university में कन्वर्ट कर दिया जाता है, तो ऐसा 3 यूनिवर्सिटीज़ के साथ हो चुका है। भारत की सबसे पुरानी Central university है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद, इसका नाम अभी भी इलाहाबाद है, प्रयागराज नहीं हुआ है। देश के लगभग सभी राज्यों में एक Central university तो मिनिमम है। आप चाहते हैं कि सभी की लिस्ट देखें तो यहाँ पर पॉज करके देख लेना, मैं सबके नाम नहीं पढ़ने वाला हूँ। तो जो 54 Central Universities की लिस्ट है वो यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ। अगर आपको अपने राज्य की Central university का नाम देखना है तो वहाँ पर स्क्रीन को पॉज कीजिए और उसे देख लीजिए। तो ये 54 Central Universities हैं। बस इतना याद रख लेना, सबसे ज़्यादा Central Universities दिल्ली में है और सेकंड नंबर पर है उत्तर प्रदेश में। इन 54 Universities में से ज़्यादातर डीएचई के अधीन आती हैं, department of higher education, ministry of education का ये एक विभाग है, इसके द्वारा इनका कंट्रोल किया जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव। लेकिन 10 Universities ऐसी हैं जो डीएचई के अधीन नहीं है और इनको दूसरे मंत्रालय संभालते हैं, यानी कि ये एजुकेशन मिनिस्ट्री के अधीन नहीं आती हैं। तो ये एक काफ़ी यूनिक बात है इनकी और उसके पीछे कुछ रीजंस हैं। फॉर एग्जाम्पल जो नालंदा यूनिवर्सिटी है उसको स्थापित किया गया था as a partnership programme between various countries. तो भारत, दक्षिण पूर्व एशिया के कई देश, जापान, इन सब देशों ने मिलकर नालंदा यूनिवर्सिटी की स्थापना करी थी। तो इसीलिए इसको संभालने वाला मंत्रालय विदेश मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स। उसी तरह से सबके अलग अलग रीजन है, जैसे कि पूसा एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी समस्तीपुर में जो है इसको मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर देखती है, इग्नू को मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी देखती है, केंद्रीय संस्कृत महाविश्वविद्यालय भी एचआरडी मिनिस्ट्री के अधीन आता है। इस लिस्ट को एक बार पॉज करके देख लेना। समझने वाली बात यहाँ पर बस इतनी सी है कि देश की सभी Central Universities पर कंट्रोल एजुकेशन मिनिस्ट्री और डिपार्टमेंट ऑफ हायर एजुकेशन का नहीं है, दूसरे मंत्रालयों के अधीन भी Central Universities काम करती हैं, ये फैक्ट याद रखना। अब 2019 में जब से जम्मू कश्मीर से अलग करके Ladakh को एक यूनियन टेरिटरी बनाया गया, तभी से वहां के लोगों की डिमांड थी कि उच्च शिक्षा के लिए Ladakh में कोई बड़ा संस्थान नहीं है, तो यहाँ के लिए एक स्पेशल यूनिवर्सिटी स्थापित करी जाए। इसीलिए सरकार ने अब दो साल बाद जाकर Central university की स्थापना करने की घोषणा कर दी है। जब जम्मू कश्मीर राज्य था तो वहां पर दो Central Universities थी, लेकिन राज्य का विभाजन होकर जब दो यूनियन टेरिटरीज बनाई गई तो दोनों Central university Jammu Kashmir union territory में चली गई। Ladakh यूनियन टेरिटरी में कोई भी केंद्रीय विश्वविद्यालय नहीं है। हाँ, लेह में एक यूनिवर्सिटी है और वो भी 2018 में ही स्थापित हुई थी, और वो भी बेसिकली क्या है कि जो कॉलेजेस हैं उनको मर्ज करके यूनिवर्सिटी का दर्जा दे दिया गया है। तो अभी वहाँ पर प्रॉपर कैंपस वाला कोई बड़ा यूनिवर्सिटी संस्थान नहीं है। 2018 में जो Ladakh यूनिवर्सिटी को घोषित किया गया था उसका भी अभी प्रॉपर डेवलपमेंट होना बाकी है। यूनिवर्सिटी ऑफ Ladakh है, लेकिन it is more of a cluster of colleges. तो इस केंद्रीय विश्वविद्यालय के बनने के बाद Ladakh के नौजवानों को पढ़ाई के लिए बाहर नहीं जाना पड़ेगा, अपने ही क्षेत्र में रहते हुए वो हायर एजुकेशन प्राप्त कर सकते हैं। Ladakh से संबंधित दूसरी घोषणा थी integrated multipurpose infrastructure development corporation के बनाने के संबंधित। तो एक ऐसा कॉर्पोरेशन बनाया जाएगा, एक अलग स्पेशल बॉडी बनाई जाएगी जो Ladakh में इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करेगी। ये तो नाम से ही आपको पता चल रहा होगा। तो इसको बनाने के लिए सरकार एक बार 25 करोड़ का कैपिटल दे रही है और रिकरिंग एक्सपेंडिचर इसका ढाई करोड़ के आसपास होगा। अभी Ladakh में ऐसा कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जो स्पेसिफिकली इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए परमानेंटली काम करे। तो अब यहाँ पर बहुत सारी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ होने वाली हैं, इंडस्ट्री की स्थापना के लिए, टूरिज्म को सपोर्ट करने के लिए infrastructure, transport infrastructure, local products और हैंडीक्राफ्ट की मार्केटिंग के लिए पैसा चाहिए, एक नेटवर्क चाहिए। इन सभी फील्ड में पैसा कहाँ से आएगा? इस कॉर्पोरेशन के द्वारा फाइनेंसिंग करी जाएगी। तो ये मल्टीपर्पज इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन इसके लिए काम करेगा, फाइनेंसिंग भी करेगा। तो ये एक मेजर कंस्ट्रक्शन एजेंसी बनने वाली है इस तरह के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए भविष्य में Ladakh में। तो ये था छोटा सा लेक्चर, आई होप आपको इंटरेस्टिंग लगा। याद रखिएगा Central Universities क्या होती हैं, उनके ऊपर डायरेक्टली सवाल पूछा जा सकता है। लेक्चर का पीडीएफ दोनों ही टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप UPSC exam की तैयारी कर रहे हैं तो भारत के बेस्ट एजुकेटर्स Unacademy पर लाइव पढ़ाते हैं। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के यहाँ पर कोर्सेज हैं। आइकॉनिक में आपको मेंटोर्स के द्वारा पर्सनल गाइडेंस दी जाएगी और आइकॉनिक या प्लस जो भी कोर्स आप लेते हैं उसमें आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड यूज करते हैं while availing this course. Optional की तैयारी भी आप Unacademy पर कर सकते हैं, लगभग सभी ऑप्शनल्स की तैयारी हम करवाते हैं। इस वक्त जीएस और ऑप्शनल के कंबाइंड कोर्स पर आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा, तो आप इसको अवेल कीजिए। सेपरेटली जीएस और सेपरेटली ऑप्शनल के कोर्स को मत लें, आपको इसमें फ़ायदा ज़्यादा होने वाला है। तो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ के अंदर आपको ये सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे, टेस्ट सीरीज से लेकर क्लासेस से लेकर गाइडेंस तक। इस कोर्स को आप ईएमआई ऑप्शन पर भी अवेल कर सकते हैं और फ्री प्रिंटेड किताबें इसके साथ आपको मिल जाएंगी। और सीएसई अश्योर के तहत अगर आप दो साल का कोर्स अवेल करते हैं और आपका सिलेक्शन नहीं होता तो एक साल और वैलिडिटी हमारी तरफ से एक्सटेंड कर दी जाएगी।
रेगुलरली हर हफ्ते नए बैचेस स्टार्ट होते हैं, इनको ज्वाइन कीजिए। नेक्स्ट मंथ जो फिनिक्स बैच है उसमें मिडीवल हिस्ट्री की मेरी क्लासेस होने वाली हैं, so you can join the Phoenix batch as well. हर रविवार को कॉम्बैट होता है, कॉम्बैट में एनरोल करके आप अपना प्रीलिम्स का स्कोर बढ़ा सकते हैं और स्कॉलरशिप जीतने का आपके पास सुनहरा अवसर है। तो इसमें एनरोल कीजिए, लिंक नीचे कमेंट में मिल जाएगा। तीन फ्री टेस्ट सीरीज है और कोई भी फ्री कंटेंट आपको ऐप पर अनलॉक करना है तो आप इस कोड को यूज कर सकते हैं। इन टेस्ट सीरीज की मदद से आप अपने प्रीलिम्स के स्कोर को भी इंक्रीज कर पाएंगे। Thank you very much for watching this, have a great day and please subscribe to Pathfinder.